नमस्कार। भाग्य किसे कहते हैं, किस्मत कैसे चमकती है, क्या वाकई में भाग्य होता है, क्या भाग्य की क्या सटीक डेफिनेशन है। लोग कहते हैं यार उसका भाग्य चमक गया, लोग कहते हैं यार उसको रातों रात सफलता मिल गई, अरे यार वो दो साल पहले से ऐसा था और आज देखो कहां पहुंच गया। लोगों से ऐसी बातें आपने सुनी होगी। कहते हैं कि रातों रात उसकी किस्मत चमकी और वाकई में उसका भाग्य चमक गया। कैसे, हाउ? क्या वाकई में भाग्य होता है, क्या वाकई में किस्मत होती है? आज इसके बारे में मैं आपको सटीक डेफिनेशन बताऊंगा कि भाग्य किसे कहते हैं। भाग्य होता है और भाग्य उसे कहते हैं कि आप जो तैयारी कर रहे होते हैं ना, उस तैयारी में अगर आपको अवसर मिल जाए ना तो वह भाग्य कहलाता है। भाग्य कैसे बनता है पता है? आप किसी चीज के लिए तैयारी कर रहे हो और आपको अवसर मिला, तैयारी और अवसर और आपकी मेहनत दोनों मिले तो भाग्य बन जाता है। कहते हैं ना कि यार, अब जैसे मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूं, आप कोई मेहनत कर रहे हो, आप किसी चीज के लिए तैयारी कर रहे हो, रात दिन एक कर रहे हो और आपको अवसर मिल गया और उस अवसर को आपने पकड़ लिया तो आपका भाग्य बन गया। इसे ही भाग्य कहते हैं। अभी थोड़े टाइम पहले 2020 और 2021 में कोरोना आया, उससे पहले आपने नाम सुना होगा उत्कर्ष क्लासेस का। बिल्कुल सटीक एग्जांपल दे रहा हूं मैं आपको। उत्कर्ष क्लासेस जब ये कोरोना से पहले इतना हाई और इतना हाइप नहीं था, उत्कर्ष क्लासेस की सब कुछ चल रहा था, सब कुछ था, लेकिन जैसे कोरोना आया और यूट्यूब पर ऑनलाइन क्लासेस शुरू हुई उत्कर्ष की, इस दो साल में उत्कर्ष ने ऊंचाइयों को छुआ जितना उसने पूरी अपने करियर में नहीं छुआ। तो ये सब कैसे हुआ? ये सब उनकी तैयारी थी और फिर अवसर मिला ये कोरोना का, और फिर उन्होंने यूट्यूब पर लॉन्चिंग की और आज हर तरफ उत्कर्ष क्लासेस का नाम। तो आपकी तैयारी और आपका अवसर जब साथ में मिलता है तो तब आपका भाग्य चमकता है, तब आपका भाग्य बनता है। ऐसा ही आपको अगर एग्जाम्पल देखना हो तो रविचंद्रन बायजूस, इसका भी कोरोना से पहले कुछ भी नहीं था। जैसे कोरोना आया और दो साल में 2020-21 में इन्होंने यूट्यूब पर ऑनलाइन क्लासें ली और आज एजुकेशन, एजुकेशन सेक्टर में बायजूस देश की सबसे number one company education sector. तो सब कैसे हुआ? आप तो कहते हो यार वो बायजूस रविचंद्रन तो ऐसे ही एक आईआईटी की जॉब कर रहे थे और छोटी मोटी कोचिंग पढ़ाते थे, कैसे पॉसिबल हुआ? पॉसिबल यही है कि उनकी मेहनत, उनकी तैयारी और अवसर साथ में मिला तो भाग्य बन गया। कहते हैं ना कि अवसर, जिस इंसान ने अवसर को हाथ से जाने नहीं दिया ना, उस इंसान का भाग्य चमकता है।
सबसे बेस्ट एग्जांपल और बताता हूं मैं आपको, रिलायंस जियो। रिलायंस जियो की मेन स्ट्रेंथ क्या थी? रिलायंस जियो ने क्या अवसर देखा कि दूसरी कंपनियों का नेटवर्क कमजोर है, दूसरी कंपनियों की पहुंच गांव में नहीं है। यही अवसर जियो ने हाथ से जाने न दिया। ये दो वीकनेस सामने वाली कंपनियों की पकड़ी, एक तो पुअर नेटवर्क, दूसरा स्पीड। इन दोनों के बल पर आज जियो टेलीकॉम सेक्टर में सबसे नंबर वन कंपनी है, सबसे नंबर वन। तो यही तो अवसर था, इस अवसर को जियो ने हाथ से जाने न दिया और इस अवसर को पकड़ा और जियो का भाग्य बन गया। तो इसे ही भाग्य कहते हैं, इसे ही किस्मत कहते हैं। आप तैयारी कर रहे हो, आप किसी चीज के लिए मेहनत कर रहे हो और आपको अवसर नहीं मिल रहा है, तो फिर आपको यही कहेगा यार उतनी मेहनत की और कुछ नहीं हुआ आज। तो कैसे नहीं हुआ? क्योंकि क्योंकि उन्हें अवसर नहीं मिला। जब अवसर और आपकी तैयारी और आपकी मेहनत जब साथ में मिल जाते हैं ना, तब इंसान का भाग्य चमक जाता है। लेकिन आपकी मेहनत नहीं होगी, आपकी तैयारी नहीं होगी, तो जब अवसर आपको मिलेगा तब भी आप कुछ नहीं कर पाओगे। इसलिए मेहनत और तैयारी तो आपको करनी होगी, किसी भी हालत में करनी होगी। अवसर कभी कुछ कह के नहीं आता है, अवसर कभी भी आपके पास आ सकता है। आपकी तैयारी हमेशा फुल होनी चाहिए, आपकी मेहनत हमेशा फुल होनी चाहिए। जैसे ही अवसर आया, जैसे आपने पकड़ लिया। जब आपकी मेहनत ही नहीं है, जब आपकी तैयारी नहीं है, आपके लक्ष्य के लिए अवसर कितने आएंगे कितने जाएंगे, आप कुछ नहीं कर पाओगे। सबसे पहले मेहनत और तैयारी करिए अपने लक्ष्य के लिए, फिर अवसर तो आपको हमेशा आते रहेंगे, बस उन अवसर को आपको पकड़ना होगा। और जब उस अवसर को आप अपनी तैयारी और मेहनत के साथ में पकड़ोगे ना, तो आपका भाग्य भी चमक जाएगा, आपकी किस्मत भी चमक जाएगी।